Hello friends, welcome to Mini's veg corner. इस बार मैं आपके लिए एक ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जो सभी को बहुत पसंद है, सबको बहुत अच्छा लगता है वो खाना, जो है फ्रेंच फ्राइज़ की। फ्रेंच फ्राइज़ अगर हम घर पे बनाते हैं तो रेस्टोरेंट वाला टेस्ट ही नहीं आ पाता, वो इतनी क्रिस्पी बन ही नहीं पाती। तो जो मैं आज रेसिपी लेके आई हूँ उसमें मैंने स्पेशल टिप्स बताए हैं कि कैसे आप आराम से घर में बना सकते हो फ्रेंच फ्राइज। तो आप मेरी वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद है इसको ज़रूर लाइक करना, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो देर किस बात की, चलो शुरू करते हैं।
फ्रेंच फ्राइज़ बनाने का जो सबसे मेन इंग्रेडिएंट है वो है आलू। तो आलू एकदम परफेक्ट लेना है आपको। आप जो है ना सोना आलू लो, ये चिप्स सोना आलू के नाम से भी आता है। अगर आप वैसे तो आप किसी भी आलू से बना सकते हो, पर इसी आलू से बहुत अच्छी फ्रेंच फ्राइज़ बनेगी। तो आप आलू लेके, यहाँ पे मैंने पाँच आलू लिया और उनको पील कर लिया। पील करने के बाद अब मैं आपको कटिंग की टेक्निक बताती हूँ, आपको कैसे इनको फ्रेंच फ्राइज़ को ईजिली कट करना है। सबसे पहले आप आलू को बीच में से कट कर लो। बीच में से कट करने का जब ये दो पीस हो जाएं तो आपको इसका सबसे पहले ऊपर का थोड़ा पार्ट कट कर लेना है कि हमारा आलू जो है वो बीच में से फ्लैट हो जाए। तो आप आलू को, इस दोनों ही आलू के जो पीस हैं उनको आराम से ऊपर से कट कर लो। अब आप सोचोगे यार फ्रेंच फ्राइज तो किसी भी आलू से बन जाती है, बन तो जाएगी पर उसमें चिप्स का टेस्ट आएगा, फ्रेंच फ्राइज़ का टेस्ट नहीं आएगा। तो अगर आपके एरिया में ये वाला आलू मिले तो आप इस आलू से ही अपनी फ्रेंच फ्राइज़ ज़रूर बनाएं। फिर आप क्या करें, अब ये देखो इक्वल हो गया, ऊपर से फ्लैट हो गया है, तब आपको इसको बस लंबा लंबा कट करना है। तो आप इसको बस लंबा लंबा कट कर लो और इजीली आपका अपने फ्रेंच फ्राइज़ की शेप्स आ जाएगी। तो ऐसे ही मैंने अपने पांचों आलू को कट कर लिया। तो आप देख सकते हो कितनी सारी फ्रेंच फ्राइज़ एक साथ बन जाएगी पांच आलू से भी। अब अपन को इसका सबसे जो इम्पोर्टेंट काम है वो है इसका स्टार्च निकालना है। तो स्टार्च निकालने के लिए आप एक बाउल में पानी लो और अपनी सारी फ्रेंच फ्राइज़ को उसमें डाल दो और आपको इसको कम से कम पाँच से दस मिनट के लिए इसको अच्छे से इसको इसमें साफ़ करना है कि जब तक अपना जो वाटर है वो मिल्की नहीं हो जाता। बहुत एकदम आप देखोगे कि थोड़ा सा पानी में स्टार्च आपको दिखने लग जाएगा, तो इसका मतलब अब अपना इसमें से सारा स्टार्च निकल गया है। बट एक बार में ये नहीं होगा, आपको कम से कम दो से तीन बार करना पड़ेगा। तो मैंने एक बार कर लिया, मैंने इसको दस मिनट से अच्छे तरह से धोया, तो आप देख सकते हो कि ये मेरा जो स्टार्च है वो पूरा निकल गया और पानी एकदम साफ लिया था और अब आप देख सकते हो थोड़ा मिल्की हो गया है। तो अब इस पानी को तो आप फेंक दो।
अब आप बाउल में वापस एकदम साफ़ पानी आपको भरना है और अपन दूसरी बार वापस अपने सारे जो फ्रेंच फ्राइज़ हैं उनको अच्छे से साफ़ करेंगे। अगर आपके दूसरी बार में सारे स्टार्च निकल जाए तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं हो तो आप एक और बार करें, तीन बार में तो निकल ही जाएगा। मेरा दूसरी बार में ही निकल गया। तो अब आप देख सकते हो कि इस बार पानी जो है वो ज़्यादा मिल्की नहीं हुआ, वो उसका मतलब है कि इसमें से स्टार्च जो है वो अब सारा निकल चुका है। अब आप एक पैन लें और उसके अंदर आपको हाफ उसको पानी से भर देना है। तो अब अपन क्या करेंगे कि पानी को बॉईल नहीं आने देना, आपको इसको सिर्फ सिमर टेम्परेचर तक ही इसको बॉईल करना है। सिमर टेम्परेचर मतलब इसमें हल्के से बबल्स आ जाने चाहिए, ये बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए आपका पानी। आप देख सकते हो इसमें बबल्स आ गए हैं, मतलब सही टाइम है इसमें फ्रेंच फ्राइज़ डालने का। अब आप इसमें फ्रेंच फ्राइज़ डाल के इसको आपको लो फ्लेम पे 15 मिनट्स के लिए रख देना है। इसको आपको पानी को बॉईल नहीं आने देना है, इसको आप मीडियम फ्लेम पे या आप लो फ्लेम पे ही इसको रखो और आपको 15 मिनट्स के लिए इसको रख देना है, जिससे अपने जो फ्रेंच फ्राइज है बहुत अच्छे से इसके अंदर बॉईल हो जाएगी। और आप देखोगे कि इनका जो कलर है अभी वाइट था और थोड़ा थोड़ा येलो हो जाएगा। तो जब थोड़ा येलो होने लग जाए और आपकी फ्रेंच फ्राई आप देखोगे एकदम स्ट्रेट की स्ट्रेट है, एकदम बिल्कुल भी ये एकदम पतली पतली एकदम ख़राब नहीं हुई, तो एकदम सही टाइम है इसमें निकालने का। तो 15 मिनट बाद आप इसमें से निकाल लो। और मैंने अपनी सारी फ्रेंच फ्राइज निकाल ली, मैं आपको दिखा रही हूँ कि एकदम स्ट्रेट है और एकदम सही बनी, एकदम परफेक्ट बॉईल हो गई है। तो अब मैं इसको कम से कम 2 घंटे के लिए इसको फ्रीज़र में रख रही हूँ। अब आप इसको आराम से फ्रीज़र में रख दो। फ्रीज़र में रखे हुए मेरे 2 घंटे हो गए हैं। अब मैंने इसको 2 घंटे बाद निकाल लिया। अब आप क्या करो, अब आप तेल लो, एक पैन के अंदर तेल आपको गर्म करना है। इस बार आपको फिर जैसे अपन ने पानी ज़्यादा गर्म नहीं किया था, वैसे ही आपको तेल भी बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना। जब तेल हल्का गर्म हो जाए तो आप इसमें फ्रेंच फ्राइज़ डाल दें और फ्रेंच फ्राइज़ को आपको इसके अंदर कम से कम 10 मिनट के लिए इसको अच्छे से लो फ्लेम पे ही इसको अच्छे से सिकने देना। लो फ्लेम पे आपकी फ्रेंच फ्राइज़ एकदम अंदर तक बहुत अच्छे से सिकेगी। तो इस बार आपको फ्रेंच फ्राइज़ को अंदर से सेकना है, तो इसके लिए अब मैंने इसको लो फ्लेम पे 10 मिनट के बहुत अच्छे से सेका है। फिर आप अपने सारे फ्रेंच फ्राइज़ निकाल लें। इस पॉइंट पे आप फ्रेंच फ्राइज़ आराम से किसी भी एयर टाइट कंटेनर में पैक करके आप फ्रीज़र में रख सकते हो और जैसे ही मेहमान आए आप उसको वापस अच्छे से उनको फ्राई कर सकते हो। बट अभी क्या है, अपन हैंड टू हैंड बना रहे हैं, तो अब आप क्या करो, जैसे आपका अपना फ्लेम जो है आप बंद कर दोगे तो तेल ठंडा हो जाएगा। जैसे तेल को आपको वापस तेज गर्म करना है और फिर आपको सारी फ्रेंच फ्राइज वापस डालनी है। तो इस बार आपको तेल ज़्यादा गर्म करना होगा। जब आपका तेल तेज़ गर्म हो जाए तो आप अपनी सारी फ्रेंच फ्राइज इसमें डाल दें और अपनी फ्लेम को मीडियम पे रखें। इस बार अपन अब उसको बाहर से क्रिस्पी करेंगे। अंदर से तो अपन ने लो फ्लेम पे क्रिस्पी कर ली, तो अब अपन बाहर से उसको क्रिस्पी करेंगे। तो आप देख सकते हो कि मेरी फ्रेंच फ्राइज जो है वो बहुत ही क्रिस्पी हो गई है। तो मैंने अपनी सारी फ्रेंच फ्राइज ऐसे ही निकाल ली।
अब जैसे आप फ्रेंच फ्राइज़ निकाल लो तो उसमें आपको जल्दी से इसमें नमक डालना पड़ेगा, नहीं तो ये बहुत सॉफ्ट हो जाएगी। तो मैंने इसमें बहुत ही एकदम पिंच एकदम नमक का डाला है, पिंच ऑफ मैंने इसमें चाट मसाला डाला है और रेड मिर्ची पाउडर डाला है। अगर आपको इसमें धनिया पाउडर डालना है आप वो भी डाल सकते हो। ये मेरे फेवरेट मसाले हैं, इनको डालने से बहुत अच्छी लगती है फ्रेंच फ्राइज़। मैं आपको ये दिखाती हूँ कितनी क्रिस्पी बनी है ये, है ना एकदम मस्त फ्रेंच फ्राइज, और वो भी रेस्टोरेंट स्टाइल फ्रेंच फ्राइज घर पे बहुत ही इजीली आप बना सकते हो। अगर आपकी रेसिपी पसंद आए इसको ज़रूर लाइक करना, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। मैं ऐसे यम्मी रेसिपीज़ लाते रहूँगी। एंजॉय।